किसान मित्रों, आप देख सकते हैं मैं खेत में लाइव आकर संतरे तोड़ रहा हूँ और बहुत ही सुखद एहसास है, बहुत ही सुगंधित और मीठे संतरे हैं। आपको लग रहे होंगे ये थोड़े से छोटे हैं तो आपको मैं ये सच बता देता हूँ, ये गर्मी का सीज़न है और गर्मी के संतरे थोड़े से छोटे होते हैं। हालाँकि अभी हम सीज़न के बिल्कुल एंड में आए हैं, लगभग संतरे ख़त्म हो गए हैं, लेकिन हमने फिर भी सोचा कि एक छोटा सा वीडियो बना लें। लेकिन दोस्तों ये बहुत ही मीठे संतरे हैं और इतनी प्यारी सुगंध, इतनी प्यारी सुगंध है कि आप इसका अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं। और बताना चाहूँगा कि ये बहुत ही मीठे संतरे हैं और गर्मी में इनकी मिठास बढ़ जाती है और खेतों की सुंदरता और सुगंधता भी बढ़ जाती है। तो आप मेरे हाथों में देख सकते हैं। नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर स्वागत है। किसान भाइयों, इस समय हम गर्मी के सीज़न में इस शानदार संतरे के खेत में आए हुए हैं और इस खेत के संतरा मालिक भी हमारे समक्ष खड़े हैं। तो जानते हैं इस खेत मालिक का नाम। तो किसान भाई, आप हमारे देखने वाले अन्य किसान भाइयों को अपना नाम बताइए।
सर मेरा नाम प्रवीण परते है।
जी। यहाँ का पता क्या है?
सर गाँव का पता खड़की पंज खड़की पांडरी पट्टन जिला बैतूल।
जी। आ, दोस्तों ये गांव का नाम है खड़की पांडरी और तहसील प्रभात पट्टन, जिला बैतूल। ये बहुत ही शानदार लोकेशन है। हालांकि ये गर्मी का सीज़न है तो लगभग लगभग संतरे ख़त्म होने के कगार पर है, लेकिन हमने सोचा एक छोटा सा वीडियो बना लें आपके लिए। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे लहलहाते हुए छोटे छोटे से प्यारे से संतरे हैं। तो प्रवीण भाई, सबसे पहले मैं ये जानना चाहूँगा, इस समय ये जो संतरे का सीज़न है ये कौन सा सीज़न कहलाता है?
सर ये मिरक बार का संतरा है।
हाँ।
सर सर खाने में बहुत टेस्टी लगता है सर, मीठा भी लगता है।
जी। तो आ, अगर बेचने की बात करें किसान भाई, तो क्या ये वाला जो संतरा है इसका क्या भाव मतलब जो बारिश वाले संतरे से अच्छा होता है क्या?
जी सर, इनका रेट भी मतलब अच्छा मिल जाता है सर, और जो मतलब बारिश का जो फसल रहता है उनका रेट कम मिलता है।
अच्छा, तो क्या साल में दो बार संतरे आते हैं?
जी सर, दो बार स, स, दो बार आते हैं सर।
अच्छा, तो आ, दो बार आते हैं तो दोनों सीजन में मतलब क्या क्या नाम से जाना जाता है, थोड़ा सा आप बताइए देखने वालों को।
सर जी ये जो अभी लगे हैं सर, इनको सर मिरक मिरक बार बोलते हैं सर।
जी।
सर और जो मतलब सितंबर अक्टूबर में आते में आते हैं वो उनको सर हम आमिया बार बोलते हैं सर।
आमिया बार।
जी सर।
अच्छा, आ, इस समय अभी आ, अगर मार्केट की बात करें तो ये जो संतरे हैं अभी वाले सीज़न का गर्मी का, ये क्या रेट में कम से कम जा रहा है?
अभी फ़िलहाल सर बारह सौ तेरह सौ रुपये कैरेट के हिसाब से बिक रहा है सर।
अच्छा।
जगह पर से।
जी, तो ये पौधे जैसे अभी लगे हुए हैं तो लगभग लगभग ये कितने साल के पौधे हैं जो फल देना चालू कर दिए हैं?
सर अभी ये पाँच छः साल के पौधे सर।
अच्छा। प्रवीण भाई, ये जो संतरे के फल हमें बहुत ही लुभावने और बहुत ही सुगंधित मीठे लग रहे हैं, तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि एक सीज़न में जब प्रति एकड़ में हम इन फलों को बेचते हैं तो सबसे पहले तो आप ये बताइए ये फल क्या हम मार्केट में तोड़ कर ले जाते हैं या जो भी आ, लेने वाले होते हैं वो यहाँ हमारे खेत तक आ जाते हैं?
सर वो व्यापारी यहीं आ जाते थे सर खेत में लेने के लिए।
अच्छा, तो यदि व्यापारी को आप ये ठेके में पूरा बेच देते हो एक मुश्त, तो एक एकड़ का लगभग लगभग कितने रुपए में देते हो एक सीज़न का?
जी। सर एक एकड़ में एक एकड़ का लगभग डेढ़ डेढ़ से दो लाख में बिक जाता सर।
अच्छा, और
और उसको बेनिफिट मतलब पचास परसेंट मिल जाता सर अपने को।
अच्छा, और आपने बताया कि एक साल में संतरों के दो सीज़न होते हैं, तो दोनों सीज़न में यानी कि प्रति एकड़ में दो दो लाख रुपए में मतलब ये जाता है।
जी। जी सर।
तो इसमें फिर अगर हम लेबर या मजदूर का खर्चा काट दें सब मिला के, तो ये कितना बच जाता हमें?
सर अब अपने को सर पचहत्तर परसेंट बच जाता सर पच्चीस परसेंट मतलब खर्चा लग, लगता लगाना पड़ता सर।
अच्छा, यदि दो लाख में आप बेच रहे हो या इसको मतलब पूरा थोक में चला गया तो उसमें से कितना बच जाएगा एक सीज़न का?
एक सीज़न का मतलब डेढ़ डेढ़ लाख तो फिर भी बच ही जाएगा सर।
और किसान भाइयों, ये संतरे के शानदार फसल है, पौधे हैं, आप देख रहे हैं। तो इसमें एक सीज़न में यानी कि छः महीने में लगभग लगभग प्रति एकड़ में दो लाख रुपए में बिकते हैं। तो दो लाख रुपए की अगर बात करें, इसमें से लगभग लगभग पिचहत्तर परसेंट बच जाता है, यानी कि डेढ़ लाख रुपए। तो मैं तो कहूँगा बहुत ही मुनाफे की फसल है, बहुत ही लाभदायक फसल है। और एक साल में दो सीज़न होते हैं, दो सीज़न में यानी कि छः महीने में एक सीज़न, फिर दूसरे छः महीने में एक सीज़न, तो कुल मिलाकर दो सीज़न हो गई। और दो सीज़न में यदि हमें तीन लाख रुपए बच रहे हैं, डेढ़ लाख प्लस डेढ़ लाख, तो आप भी ये संतरों की खेती कर सकते हैं, क्योंकि यह एक प्रकार की बागवानी फसल है और खाने में भी काफ़ी लुभावने, बहुत ही स्वादिष्ट है और साथ ही मनमोहक पूरे खेत की सुगंधता बढ़ा देते हैं। तो मैं उम्मीद करूंगा साथियों, मेरे किसान भाइयों, ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा और कहीं ना कहीं ये जानकारी आपके काम में आएगी। तो ठीक है, आज के लिए बस इतना ही और इस खेत की और भी सुंदरता हम दिखाते हैं, तो बने रहिए हमारे वीडियो के साथ। आ, किसान मित्रों, आप देख सकते हैं मैं खेत में लाइव आकर संतरे तोड़ रहा हूं और बहुत ही सुखद एहसास है, बहुत ही सुगंधित और मीठे संतरे हैं। आपको लग रहे होंगे ये थोड़े से छोटे हैं, तो आपको मैं ये सच बता देता हूँ, ये गर्मी का सीज़न है और गर्मी के संतरे थोड़े से छोटे होते हैं। हालांकि अभी हम सीज़न के बिल्कुल एंड में आए हैं, लगभग संतरे ख़त्म हो गए हैं, लेकिन हमने फिर भी सोचा कि एक छोटा सा वीडियो बना लें। लेकिन दोस्तों ये बहुत ही मीठे संतरे हैं और इतनी प्यारी सुगंध, इतनी प्यारी सुगंध है कि आप इसका अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं। और बताना चाहूँगा कि ये बहुत ही मीठे संतरे हैं और।
गर्मी में इनकी मिठास बढ़ जाती है और खेतों की सुंदरता और सुगंधता भी बढ़ जाती है। तो आप मेरे हाथों में देख सकते हैं, अभी मैं तोड़ रहा हूँ और तोड़ने के बाद बड़े चाव से हम लोग खाएंगे, मेरे साथ पूरी टीम है। अ, दोस्तों ये हमारे हाथों में देख सकते हो तोड़े हुए संतरे हैं और अभी छिलते हैं और आप देख रहे हैं काफ़ी रंग बिरंगे, काफ़ी टेस्टी संतरे हैं। और ये एक को मैंने छील के दो भागों में कर दिया है, दूसरा दिखाता हूँ दोस्तों। और ये भी उसी किस्म का मीठा संतरा ये आप देख सकते हैं। और आपका कैमरा कवर कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है चंदू, लेकिन हाँ मेरी आंखें देख रही है। बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही मीठे, बहुत ही टेस्टी ये आप देख सकते हैं। और अभी मैं खाता हूँ संतरे की एक छोटी सी चिप्स। जब आपको खाना हो तो थोड़ा सा इस तरीके से आप निकाल सकते हैं चिप्स। बहुत ही मीठे, लाजवाब, बहुत ही बढ़िया सुगंध है और खाने में एकदम यूनिक है। मेरी आत्मा भर गई, मेरा मन खुश हो गया, गदगद हो गया, क्योंकि मैं खेत में लाइव आकर तोड़कर अपने हाथों से खा रहा हूँ। और मुझे लगता है कि आपको भी इन संतरों को देखकर मुंह में पानी आ रहा होगा। तो चिंता ना करें दोस्तों, अगर आपको भी संतरे खाने की इच्छा हो तो हमारे किसान भाई का दिल बहुत बड़ा है। ठीक है, ये गांव है पांडरी खड़गी और ये तहसील प्रभात पट्टन है, जिला बैतूल। तो आप आ सकते हैं, खा सकते हैं। इनके नंबर मैं आपको डिस्क्रिप्शन में नीचे दे दूंगा, आप संपर्क कर सकते हैं। और अब सिर्फ खाते जाने का मन कर रहा, खाते जाने का मन, आपसे बात करने का मन कम कर रहा है, क्योंकि बहुत ही मीठा है दोस्तों। और ठीक है, अब हम खाते हैं यहाँ के संतरे।